अष्टम पॉइंट चैनल में आप लोगों का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। तो आज देखते हैं कि भारतीय संविधान के स्रोत। आपने देखा होगा कि हर एग्ज़ाम में भारतीय संविधान के स्रोत से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अमूमन होता है कि कुछ फैक्ट्स तो कहीं से मिल जाते हैं, लेकिन पूरा का पूरा जो संविधान में बहुत सारी ऐसी शब्दावली हैं, बहुत सारे ऐसे प्रावधान हैं, बहुत सारे ऐसे पद हैं, बहुत सारी ऐसी प्रक्रियाएँ हैं जो किसी दूसरे देश के संविधान से लिया गया है, तो उन सारे के स्रोत के बारे में लोगों को नहीं पता रहता है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो, एक एक करके देखते हैं सारे प्रावधान को कि कहाँ कहाँ से कौन कौन से प्रावधान भारतीय संविधान में लिए गए हैं। तो पहला पॉइंट हमारा है कि भारतीय संविधान में संघीय तंत्र का प्रावधान कहाँ से किया गया है। अच्छा, एक चीज़ पहले मैं बता देता हूँ कि जब भारत का संविधान बना तो भारतीय शासन अधिनियम 1935, इससे मैक्सिमम पोर्शन क्या हुआ भारतीय संविधान में एज it is adopt कर लिया गया। उसके बाद के जो 30% प्रावधान थे वो किसी और देश के संविधान से ग्रहण किया गया है। तो पहले आप ये जान लीजिए कि 70% जो 70% प्रावधान, अगर ये क्वेश्चन पूछे कि हमारा जो भारतीय संविधान है उसका कितना प्रतिशत हिस्सा भारतीय शासन अधिनियम से, भारतीय शासन अधिनियम 1935 से प्रभावित है, तो आपका सीधा सीधा आंसर होगा 70%। और जो आउट ऑफ 100% है, 30% जो रिमेनिंग पार्ट है संविधान का वो किसी और देश से लिया गया है। तो आ, देखते हैं पहला पॉइंट क्या है, भारतीय संविधान में संघीय तंत्र का प्रावधान कहाँ से लिया गया है, भारतीय शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। दूसरा पॉइंट है कि भारतीय संविधान में स्वतंत्रता, समानता व बंधुता का आदर्श किस देश से प्रभावित है, तो ये है फ्रांस से प्रभावित है। बिल्कुल आपको याद रखना है, स्वतंत्रता, समानता और बंधुता का जो जो शब्दावली इस्तेमाल की गई है वो ये प्रस्तावना में शब्दावली इस्तेमाल की गई है। ये कहाँ से लिया गया, ये फ्रांस से लिया गया है। तीसरा पॉइंट देखते हैं, प्रस्तावना में जो हमारा प्रियम्बल उद्देशिका है में गणतंत्रात्मक शब्द, आपने देखा देखा होगा कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण गणतंत्रात्मक प्रणाली बनाने के लिए, उसके पहले और कुछ है, तो ये गणतंत्रात्मक शब्द किस देश से लिया गया है, तो ये भी फ्रांस के संविधान से लिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं कि भारतीय संविधान में संसदीय प्रणाली, जो संसदीय व्यवस्था हमारे वहाँ चलती है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति भी उसमें शामिल होते हैं, तो संसदीय प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई, यानी किस देश के संविधान से प्रभावित है, तो ये ब्रिटिश संविधान है। हालांकि देखिए ब्रिटिश का यहाँ पे राज था तो मैक्सिमम चीज़ें तो ब्रिटिश संविधान से ही ली गई हैं, बाकी और देशों से भी ली गई हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, प्रस्तावना में न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, ये सारे शब्द आप प्रस्तावना प्रियम्बुल में देख सकते हैं। तो न्याय, जो न्याय की बात की गई, और न्याय में कौन कौन से न्याय है, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। ये इसका जो आदर्श है वो कहाँ से लिया गया, सोवियत संघ। देखिए हर इस समय सोवियत संघ नहीं है, नाइनटीन नाइनटीन 1991 में सोवियत संघ का यूएसएसआर पहले था, इसका विभाजन हो गया और जिसके परिणाम स्वरूप ये 15 राष्ट्रों में विभाजित हो गया, इंक्लूडिंग रसिया। तो अब ये रसिया है, तो जो प्रस्तावना में न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की गई वो कहाँ से है? सोवियत संघ से लिया गया है। आपको पूरा पुराना नाम याद रखना है, यूएसएसआर, पूर्व सोवियत संघ, वर्तमान का रसिया। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान का कौन सा लक्षण आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है यानी प्रभावित है? तो हमारा directive principle of state policy, इसको शॉर्ट शॉर्टकट में आप कह सकते हैं DPSP, DPSP directive principle of state policy, ये कहाँ से लिया गया है? आयरिश संविधान यानी कि आयरलैंड के संविधान से ये प्रावधान लिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं कि भारतीय संविधान में राज्यपाल के कार्यालय का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? राज्यपाल के कार्यालय का प्रावधान भारतीय संविधान में कहाँ से लिया गया है? तो मैंने पहले ही जिक्र किया है कि भारतीय संविधान में जो 70 परसेंट हिस्सा है भारतीय शासन अधिनियम 1935 से एज it is adopt कर लिया गया है। तो ये है भारत शासन अधिनियम 1935। अगला पॉइंट है भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत कौन सा है? तो अभी जिक्र किया है 70 परसेंट, सबसे अधिक यहीं से लिया गया है। अगला पॉइंट है भारतीय संविधान की संघीय व्यवस्था किस देश की संघीय व्यवस्था से समानता रखती है? तो ये कनाडा से रखती है। कनाडा से संघीय शासन की जो व्यवस्था है वो अडॉप्ट की गई है। अगला पॉइंट देखते हैं अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र में निहित होगी, प्रावधान इस देश ले से लिया गया, यानी कि कहाँ से? ये कनाडा से है। देखिए शक्तियाँ तीन प्रकार की होती हैं, जो केंद्र की शक्तियाँ होती हैं, राज्य की शक्तियाँ होती हैं और कुछ शक्तियाँ अवशिष्ट यानी कि राज्य सूची, केंद्र सूची और समवर्ती सूची। इसके अलावा भी कुछ ऐसी शक्तियाँ होती हैं, अवशिष्ट शक्तियाँ, जिसपे पूरा का पूरा अधिकार किसका होता है? सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है। यानी कि इस पे जो आ, कानून बनाने का अधिकार होता है वो शक्तियाँ केंद्र के पास होती हैं। और ये प्रावधान कहाँ से लिया गया है? ये कनाडा से लिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं, भारत राज्यों का संघ होगा। देखिए आपने जब संविधान आप पढ़ेंगे तो पहला ही आर्टिकल लिखा लिखा हुआ है कि India shall be union of the state, यानी कि यूनियन शब्द का इस्तेमाल किया गया, फेडरल शब्द का, फेडरेशन शब्द का इस्तेमाल कहीं नहीं किया गया है। पहला ही पॉइंट है कि India shall be union of the state, यानी कि भारत राज्यों का संघ होगा। तो इसमें जो यूनियन शब्दावली है इसका कहाँ से, इस शब्दावली को कहाँ से लिया गया है? तो ये कनाडा के संविधान से लिया गया है, कनाडा देश के संविधान से लिया गया है। बिल्कुल याद रखेंगे आप, यूनियन शब्दावली का इस्तेमाल कनाडा सब संविधान से लिया गया है। अगला पॉइंट है संविधान में समवर्ती सूची, अभी जिक्र मैंने किया है राज्य सूची, केंद्र सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची और अवशिष्ट शक्तियां। तो जो समवर्ती सूची है ये इसकी प्रेरणा कहाँ से ली गई है? ये ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। अगला पॉइंट देखते हैं कि भारतीय संविधान में लोक सेवा आयोग जो पब्लिक सर्विस कमीशन है इसका प्रावधान कहाँ से किया गया है? तो ये ब्रिटिश शासन के अंतर्गत जो भारत शासन अधिनियम 1935 बना था वहाँ से ये प्रावधान लिया गया। लोक सेवा आयोग का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? भारत शासन अधिनियम 1935 से।
अगला पॉइंट देखते हैं कि भारतीय संविधान के कितने प्रतिशत हिस्से को भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया। देखिए अभी मैंने जिक्र किया है एज it is 70 percent हिस्से को भारतीय शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को किस देश से लिया गया है? तो ये रूस के संविधान से लिया गया है। अच्छा, मौलिक कर्तव्य स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा उन्नीस स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा अनुच्छेद इक्यावन क में शामिल किया गया है। यानी कि ये भारतीय संविधान के, देखिए भारतीय संविधान में पहले तो ये पहले से मौजूद नहीं था, लेकिन स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पे संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के पश्चात 1976, वर्ष कौन सा था? 1976 था, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम पारित किया गया और अनुच्छेद इक्यावन क, अनुच्छेद इक्यावन क को निर्मित किया गया और भाग यानी कि भाग चार क, भाग चार क में इसको समाहित करते हुए अनुच्छेद इक्यावन क निर्मित किया गया बयालीसवें संशोधन के द्वारा 1976 में, और उसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, मौलिक कर्तव्य को इंसर्ट किया गया हमारे संविधान में, भारतीय संविधान में। अगला पॉइंट देखते हैं, राज्य में कलेक्टर जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं, जब वो न्यायाधीश का काम करते हैं तो मजिस्ट्रेट होते हैं, लेकिन जब वो राजस्व का संकलन करते हैं, कलेक्शन करते हैं, तो वो कलेक्टर कहे जाते हैं। तो कलेक्टर का जो पद होता है औपनिवेशिक शासन ने किस देश से उधार लिया है? तो जाहिर सी बात है कि ब्रिटिश का यहाँ पे शासन था, ब्रिटिश से ही सारे पदाधिकारी जो भी क्रिएट किए गए थे तो ब्रिटिश संविधान से ही लिया जाएगा। तो ये कहाँ से लिया गया कलेक्टर का पद? ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं, कानून के समक्ष समान संरक्षण वाक्य का इस्तेमाल किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। कानून के समक्ष समता और कानून के का समान संरक्षण, ये प्रावधान जो हमारे भारतीय संविधान में कहाँ से लिया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं, उच्चतम न्यायालय का परामर्शी न्याय निर्णयन किस देश से प्रभावित है? आपने देखा होगा कि उच्चतम न्यायालय अगर न्यायाधीश की नियुक्ति कर रहा है या फिर और कोई काम कर रहा है तो यहाँ पे परामर्श, यानी कि परामर्श राष्ट्रपति से वो परामर्श लेता है, तो इसका प्रावधान, इसका प्रावधान कहाँ से लिया गया है? ये कनाडा के संविधान से लिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान ने किस देश के संविधान से ली है? हमारे संविधान में सुप्रीम कोर्ट की व्यवस्था की गई है। ये सुप्रीम कोर्ट का जो प्रावधान है वो कहाँ से लिया गया है? ये यूएसए यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है। अगला पॉइंट है, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया, जो अमेंडमेंट किया जाता है, हमारे भारतीय संविधान में अमेंडमेंट किया जाता है, उसकी जो प्रक्रिया होती है वो किस देश के संविधान से ली गई है? तो ये दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका यानी कि अफ्रीकन कंट्री का बिल्कुल साउथ में एक देश है दक्षिण अफ्रीका, वहाँ के संविधान से ये प्रावधान लिया गया है।
अगला पॉइंट देखते हैं, भारतीय संविधान में राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन। देखिए, लोकसभा में सदस्यों का जो निर्वाचन होता है वो डायरेक्ट होता है, यानी कि प्रत्यक्ष रूप से उसमें जनता शामिल होती है। लेकिन राज्यसभा में क्या होता है, जनता के द्वारा चुने गए जो प्रतिनिधि होते हैं, लोकसभा के सदस्य, ये क्या करते हैं, लोकसभा और विधानसभा के सदस्य क्या करते हैं, इसमें अपनी भूमिका अदा करते हैं और राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन करते हैं। तो इसकी जो प्रणाली ली गई है वो कहाँ से ली गई है, दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। दक्षिण अफ्रीका से ये प्रावधान लिया गया है राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन। अगला पॉइंट देखते हैं, राष्ट्रपति के द्वारा साहित्य, विज्ञान, कला इत्यादि क्षेत्रों से जो व्यक्तियों का मनोनयन किया जाता है, कितने व्यक्तियों का मनोनयन किया जाता है? तो राष्ट्रपति बारह व्यक्तियों को क्या करता है, साहित्य, विज्ञान, कला आदि क्षेत्र से मनोनीत करता है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय संविधान में विधायी प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो ये ब्रिटिश संविधान से ली गई है। विधायी प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? ब्रिटिश संविधान से ली गई है। अगला पॉइंट देखते हैं, भारतीय संविधान में एकल नागरिकता किस देश के संविधान से ली गई है? तो ये भी ब्रिटिश संविधान से ली गई है। भारतीय संविधान में परमाधिकार लेख किस देश के संविधान से लिया गया है? ये भी ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में मंत्रिमंडल प्रणाली किस देश के संविधान से ली गई है? तो ये भी ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। यानी कि ब्रिटिश संविधान से ज़्यादा से ज़्यादा प्रावधान हमारे भारतीय संविधान में एडॉप्ट किए गए हैं। अगला पॉइंट है, भारतीय संविधान में एकल नागरिकता जिक्र हो गया अभी। अच्छा, भारतीय संविधान में लोकसभा तथा विधानसभा के प्रति मंत्रिमंडल का सामूहिक उत्तरदायित्व किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये भी ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। विधि के समक्ष समता, विधि के समक्ष समता कहाँ से लिया गया है? ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। लेकिन विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? ऐसा नहीं कि विधि का जिक्र आ गया तो आपने सीधे ब्रिटिश संविधान मार दिया। तो विधि के समक्ष समता और विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया तो आपको लगाना है जापान। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से ली गई है और विधि के समक्ष समता कहाँ से लिया गया है? ये ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं, वह संवैधानिक दस्तावेज कौन सा है जिसका भारतीय संविधान तैयार करने में गहरा प्रभाव पड़ा है? तो अभी जिक्र मैंने किया 1935 का जो संवैधानिक संविधान अधिनियम है 1935, उसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा, 70 परसेंट इसको एज it is adopt कर लिया गया है। अगला पॉइंट है, भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियाँ किस देश से ली गई हैं? तो ये जर्मनी के बीमर संविधान से ली गई है। थोड़ा सा मैं देख रहा हूँ, ये बीमार नहीं है, बीमर है या वाइमर इसको कह सकते हैं। वाइमर बेसिकली है क्या? ये जर्मनी का एक नगर है, जर्मनी का एक नगर है, उसी के नाम पे इसको बीमर संविधान कहा जाता है। और नगर से क्या मतलब है? बेसिकली हुआ क्या कि जो प्रथम विश्व युद्ध जब समाप्त हुआ तो 1918 में जो शाही शासन पहले से चल रहा था जर्मनी में, जर्मनी को उस समय जर्मन राइक कहा जाता था। 1918 में जब समाप्त हुआ तो 1919 से लेके 1933 तक इस शाही शासन, जो शाही शासन पहले चल रहा था 1919 से पहले, इस शाही शासन के बदले एक लोकतंत्रात्मक प्रणाली वहाँ पे स्थापित की गई और उसका संविधान बनाने के लिए जर्मनी के बाइमर नामक एक राज्य, बाइमर नामक एक शहर में आ, लोगों की बैठक बुलाई गई जहाँ पे संविधान का निर्माण किया गया और उसी के पश्चात उस संविधान को बाइमर संविधान कहा जाने लगा। तो होप कि आप लोगों को क्लियर होगा कि बाइमर संविधान से क्या तात्पर्य है। बिल्कुल आपको याद रखना 1919 से लेके 1933 तक, जब तक हिटलर का उदय नहीं हुआ था तब तक ये जो शासन प्रणाली थी वो बाइमर संविधान के अंतर्गत ही चलाई गई थी जर्मन की, और उसमें जर्मन को, जर्मनी को जर्मन राइक के नाम से जाना जाता था। तो आइए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत के संविधान में मूल अधिकार किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो ये भी बाइमर संविधान से। अभी जिक्र मैंने कर दिया बाइमर संविधान क्या है। अगला पॉइंट है, संविधान में कानून द्वारा स्थापित शब्दावली किस देश के संविधान से ली गई? तो ये यूएसए है, संयुक्त राज्य अमेरिका है। अगला पॉइंट है, प्रस्तावना की भाषा किस देश से ली गई है? प्रस्तावना यानी प्रियम्बल में जो भाषाएं हैं, प्रस्तावना की भाषा वो कहाँ से ली गई है? वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। अगला पॉइंट है, संसद के दोनों सदनों की बैठक का प्रावधान। आपको पता है कि संसद के दोनों सदनों की बैठक कब होती है? जब लोकसभा या राज्यसभा में जब किसी विषय को लेके डिस्प्यूट हो जाता है और विधेयक पारित नहीं हो पाता है, ऐसी कंडीशन में क्या होता है, सदन के, संसद के दोनों सदनों की बैठक होती है और बैठक को बुलाता कौन है? ये राष्ट्रपति बुलाते हैं। और उसके बाद अभी तक भारत में संसद की दो, दोनों सदनों की बैठक हुई है, तीन बार हुई है, तो इसको आप लोग याद रखेंगे, तीन बार अभी तक बैठक हुई है। तो दोनों सदनों की जो बैठक हुई उसका प्रावधान कहाँ से लिया गया है? ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। अगला पॉइंट देखते हैं, जो हमारे भारतीय संविधान के मूलाधिकार में दिया गया व्यापार, वाणिज्य एवं समागम की स्वतंत्रता, ये कहाँ से लिया गया है? ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। बिल्कुल याद रखेंगे आप, व्यापार, वाणिज्य एवं समागम की स्वतंत्रता कहाँ से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। अगला पॉइंट है, केंद्र और राज्य में शक्तियों का विभाजन, ये कहाँ से लिया गया है? ये ऑस्ट्रेलिया से लिया, लिया गया है। तो ये रहा आपका पूरा भारतीय संविधान के स्रोत, और होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो कोशिश करिएगा वीडियो लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा, और जो हमारे चैनल पे नए हैं वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।